एक दिन एक किसान का बैल कुवे में गिर गया। वह बैल घंटों जोर जोर से रोता रहा और किसान सुनता रहा और विचार करता रहा कि उससे क्या करना चाहिए और क्या नहीं। आंधतह उसने नेड़े लिया कि चुंकि बैल काफी बुढ़ा हो चुका था अतह उसे बचाने से कोई लाप होने वाला नहीं था और इसलिए उसे कुवे में ही दफना देना चाहिए। किसान ने अपने सभी पडोसियों को मदद के लिए बुलाया, सभी ने एक एक फावड़ा पकड़ा और कुवे में मिट्टी डालना शुरू कर दे। जैसे ही बैल की समझ में आया कि यह क्या हो रहा है, वह और जोर जोर से चीक चीक कर रोने लगा और फिर अचानक यह आश्चेर जनक रूप से सान्थ हो गया। सब लोग चुप चाप कुवे में मिट्टी डालते रहे, तभी किसान ने कुवे में जहाका तो वह आश्चेर से सन रह गया। अपनी पीट पर पढ़ने वाले हर फावडे की मिट्टी के साथ वह बैल एक आश्चेर जनक हरकत कर रहा था, वह हिल हिल कर उस मिट्टी को नीचे गिरा देता था और फिर एक कदम बढ़ा कर उस पर चड़ जाता था। जैसे जैसे किसान तथा उसके पड़ोसी उस पर फावणों से मिट्टी गिराते वैसे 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 हिल हिल कर उस मिट्टी को गिरा देता और एक सेड़ी उपर चड़ जाता। जल्दी ही सब को आश्चर चकित करते हुए वह बैल कुवे के किनारे पर पहुँच गया और फिर कूद कर बाहर भाग गया ध्यान रहे ध्यान रखें आपके जीवन में भी बहुत तरह के मिट्टी फेकी जाएगी बहुत तरह की गंदगी आप पर गिरेगी जैसे कि आपको आगे बढ़ने से रोकने के लिए कोई बेकार में ही आपकी आलोच न करेगा कोई आपकी शफलता से इर्ष्या के कारण आपको बेकार में ही भाला बुरा कहेगा कोई आप से आगे निकलने के लिए ऐसे रास्ते अपनाता हुआ दिखेगा जो आपकी आदर्शों के बिरुद्ध होंगे ऐसे में आपको हतोत साहित होकर कुवे में ही नहीं पड़े रहना है बलकि शाहस के साथ हर तरह की गंदगी को गिरा देना है उससे सीख लेकर उससे शिड़ी बना कर बिना अपने आदर्शों का त्याग किये अपने कदमों को आगे बढ़ाते जाना है शकारात्मक रहें शकारात्मक जीएं संसार में सबसे बड़ी संपत्ति बुद्धी सबसे अच्छा हथियार धैरी सबसे अच्छी सुरक्षा बिश्वास सबसे बढ़िया दवा हसी है और आश्चेर की बात कि एस समनी सुलक है सोच बदलो जिन्दगी बदलेगी